तो हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग MS Word में SmartArt के बारे में जानेंगे। आप देख सकते हैं दोस्तों, कंप्यूटर स्क्रीन पर मैंने एक SmartArt का डिज़ाइन बनाया हुआ है। दोस्तों, SmartArt एक तरह का विजुअल रिप्रेजेंटेशन होता है जो चीज़ों को समझाने में मदद करता है। मान लीजिए दोस्तों, आपको कुछ ऐसी चीज़ समझानी हो जिसके बहुत सारे टाइप्स हो और उनके भी ढेरों सारे टाइप्स हो, तो आप SmartArt की मदद से उसे सुंदर ढंग से आसानी से समझा सकते हैं। दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर कंप्यूटर के पार्ट्स के बारे में समझाया कि कंप्यूटर के पार्ट्स कौन-कौन से होते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पर CPU, UPS, monitor, mouse, keyboard, ठीक है, जितने तरह के इतना टाइप्स होते हैं मैंने यहाँ पर उनको समझाया हुआ। तो देखिए दोस्तों, इस तरह का जो समझने का होता है वो आसान हो जाता है, इसकी मदद से आप आसानी से समझ सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको यही सिखाऊंगा कि कैसे आप SmartArt का यूज़ करेंगे और कैसे आप अपना कोई भी ऑफिस या स्कूल प्रोजेक्ट में कैसे विजुअल रिप्रेजेंटेशन देंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग MS Word को ओपन कर लेते हैं, ठीक है। देखिए दोस्तों, हमने MS Word ओपन कर लिया है। अब जो दोस्तों विजुअल रिप्रेजेंटेशन मतलब जो आपका SmartArt है, ये आपका ऑप्शन दोस्तों आपको यहाँ पर इंसर्ट वाले मेन्यू में मिल जाएगा, ठीक है। आपको यहाँ पर होम मेन्यू, इसके बगल में इंसर्ट मेन्यू है, इस पर दोस्तों आपको जाना है और इस पर जाने के बाद यहाँ पर आपको एक SmartArt का मेन्यू मिलेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। दोस्तों जैसे आप क्लिक करेंगे आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर कई सारे SmartArt के डिज़ाइन आपको देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। देखिए सबसे पहले हमारा यहाँ ऑल है, यहाँ पर ऑल में दोस्तों आपको हर तरह का यहाँ SmartArt का डिज़ाइन आपको देखने को मिल जाएगा। आप स्क्रॉल करके इस तरह नीचे आएंगे तो देखिए यहाँ कई तरह के ऑप्शन आपको मिल जाएंगे, ठीक है। इसके बाद दोस्तों नेक्स्ट हमारा है लिस्ट वाला, ठीक है। तो लिस्ट वाले में अगर मान लीजिए SmartArt आप रखना चाहते हैं तो देखिए यहाँ पर लिस्ट डिज़ाइन में भी यहाँ पर कई सारे ऑप्शन दिए हुए हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर है प्रोसेस, ठीक है। तो प्रोसेस में अगर आपको बताना है, जैसे एरो टाइप में बताना है कि इस प्रोसेस के बाद नेक्स्ट प्रोसेस क्या होगा, तो इसका यूज़ आप कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर है साइकिल, तो अगर आप सर्किल स्टाइल में रखना चाहते हैं तो सर्किल स्टाइल में भी देखिए यहाँ कई सारे ऑप्शन आपको मिल जाएंगे। इसके बाद दोस्तों है हाई चेरी, तो यहाँ पर भी देखिए अगर टाइप्स में आपको कुछ बताना है तो इसका यूज़ आप कर सकते हैं। इसके बाद है रिलेशनशिप, ठीक है, एक दूसरे में अगर आपको रिलेशनशिप बताना है तो इसका यूज़ आप कर सकते हैं। देखिए यहाँ भी आपको ढेरों सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट है मैट्रिक्स, ठीक है, और इसके बाद दोस्तों है यहाँ पर पिरामिड, ठीक है। तो इस तरह दोस्तों आप यहाँ पर देखिए कई सारे SmartArt के ऑप्शन दिए हुए हैं। तो चलिए इनमें से हम लोग एक को यहाँ पर सेलेक्ट कर लेते हैं और हम लोग एक SmartArt का डिज़ाइन यहाँ बनाते हैं। तो देखिए यहाँ पर एक साइकिल वाला है, तो इसको हम लोग सेलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ पर दोस्तों हम लोग यहाँ पर एक बढ़िया ले लेते हैं। तो देखिए इसको दोस्तों हमने सेलेक्ट कर लिया, ठीक है। और सेलेक्ट करने के बाद सिंपली दोस्तों हम लोग को यहाँ सिर्फ ओके कर देना है, ठीक है। तो आप देखिए दोस्तों हमारा जो SmartArt है वो यहाँ पर इंसर्ट हो चुका है।
अब देखिए दोस्तों हम लोग यहाँ पर अपना प्रोजेक्ट बनाएंगे, ठीक है। तो इसके लिए दोस्तों यहाँ पर टेक्स्ट है तो आप इस पर क्लिक करके डायरेक्टली यहाँ से भी आप टाइपिंग कर सकते हैं। और दोस्तों अगर आप यहाँ पर यहाँ पर देखिए आपको एक दो तरह का इस तरह एरो मिल जाएगा। इस एरो पर आप जैसे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर भी लिखने का ऑप्शन, टेक्स्ट लिखने का ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है। तो अगर आपने तीन टेक्स्ट है तो आपका यहाँ तीन टेक्स्ट पहले से शो होगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों हम लोग यहाँ पर कुछ एक बना लेते हैं। तो मान लीजिए मुझे सॉफ्टवेयर के बारे में जानकारी देनी है कि सॉफ्टवेयर कितने तरह के होते हैं, तो मैं सॉफ्टवेयर लिख लेता हूँ। तो देखिए यहाँ पर मैंने सॉफ्टवेयर लिख लिया, ठीक है। इसके बाद दोस्तों सॉफ्टवेयर लिखने के बाद अब हम लोग को सॉफ्टवेयर के टाइप्स लिखने हैं, कितने तरह के सॉफ्टवेयर होते हैं, तो हम लोग यहाँ पर लिख लेते हैं। मान लीजिए यहाँ पर सबसे पहला हमारा जो सॉफ्टवेयर हो गया वो होता है सिस्टम सॉफ्टवेयर, तो हम लोग सिस्टम यहाँ पर लिख लेते हैं, सिस्टम सॉफ्टवेयर, ठीक है। सिस्टम सॉफ्टवेयर ये हमारा यहाँ पर हो गया, ठीक है। इसके बाद दोस्तों हम लोग नेक्स्ट लिख लेते हैं एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, ठीक है दोस्तों। इस तरह हमने एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर यहाँ लिख लिया है। अब दोस्तों मान लीजिए कि आपको यहाँ पर एक आपको और टेक्स्ट ऐड करना है, एक बॉक्स आपको और ऐड करना है, तो आप सिंपली क्या कीजिएगा, जैसे मैंने यहाँ एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर लिखा, आप यहाँ पर इंटर प्रेस कर दीजिएगा, ठीक है। जैसे आप इंटर प्रेस करेंगे देखिए आपको यहाँ पर एक बॉक्स और यहाँ पर ऐड हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर भी आप इस तरह लिख सकते हैं। तो मान लीजिए यहाँ पर अगर मैं कुछ और लिखना चाहूँ तो एक यूटिलिटी सॉफ्टवेयर मैं यहाँ पर लिख देता हूँ। तो यहाँ पर मैंने लिख दिया यूटिलिटी सॉफ्टवेयर, ठीक है। मैंने यहाँ पर लिख दिया यूटिलिटी सॉफ्टवेयर। आप कोई और भी दोस्तों डिज़ाइन यहाँ पर ले सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर तो डबल एरो हो गया तो ये एक साइकिल जैसा दिख रहा है, ठीक है। ऐसे तो सॉफ्टवेयर में जो होते हैं वो तीन होते हैं, एक यूटिलिटी सॉफ्टवेयर होता है, एक सिस्टम सॉफ्टवेयर होता है और एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होता है, ठीक है। तो ये सिर्फ समझाने के लिए दोस्तों मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो देखिए मैंने यहाँ पर कर लिया। अब दोस्तों इसको हम लोग, इसका कोई काम नहीं है तो इसको यहाँ से हम लोग कट कर देते हैं, ठीक है। अब दोस्तों देखिए आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको चेंज कलर का एक ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। इस चेंज कलर पर आपको आ जाना है और यहाँ पर देखिए आपको कई सारे यहाँ पर कलर डिज़ाइन आपको मिल जाएंगे जो कि ऑटो मतलब बाय डिफ़ॉल्ट आपको यहाँ बने हुए होते हैं, ठीक है। तो इनमें से आप कोई भी चाहें तो एक सेलेक्ट कर सकते हैं। तो मान लीजिए यहाँ से मैं कोई एक सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो देखिए यहाँ पर मैंने इसको सेलेक्ट कर लिया, ठीक है। तो देखिए दोस्तों ये हमारा ऑटोमेटिक कलर हो गया है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप आएंगे तो यहाँ पर भी आपको कई सारे ऑप्शन मिल जाएंगे, ठीक है। तो इनमें से भी आप कोई भी सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो देखिए इनमें से मैं इसको सेलेक्ट कर लिया, तो आप देख सकते हैं दोस्तों कितना अच्छा लग रहा है। तो इस तरह दोस्तों आप यहाँ पर बना सकते हैं। अगर मान लीजिए इसको और भी आप अपने से कस्टमाइज करना चाहें, ठीक है। मान लीजिए यहाँ पर दोस्तों ये फॉन्ट है, इस फॉन्ट को आप चेंज करना चाहते हैं तो इसको आप सेलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद होम में चले जाइए और होम में जाने के बाद यहाँ पर आपको कई सारे फॉन्ट के स्टाइल मिल जाएंगे, यहाँ से भी आप फॉन्ट स्टाइल चेंज कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पर भी दोस्तों आप कर सकते हैं। अगर इसको आपको स्पेसिफिक कोई कलर देना है तो यहाँ इसके बाद जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ आपको एक फॉर्मेट का ऑप्शन खुल के आएगा। इस पर आप जहाँ पर जाइए, यहाँ पर भी अगर आप चाहें जो कलर चेंज करना चाहें तो कर सकते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पर है ना, जैसे मान लीजिए मैंने रेड कलर को सिलेक्ट किया तो देखिए यहाँ पर रेड कलर ये हो गया, ठीक है। तो इस तरह दोस्तों आप इसको कर सकते हैं, ठीक है। इसको अगर इसको भी कलर करना है तो इसको भी सेलेक्ट करके और टेक्स्ट को कलर के और यहाँ पर आपको देखिए एक यहाँ पर है, ठीक है, टेक्स्ट कलर यहाँ मिलेगा होम में, इसको येलो कर देते हैं तो देखिए दोस्तों है ना कितना अच्छा लग रहा है। तो इस तरह करके दोस्तों आप SmartArt का यूज़ करके बहुत आसानी से इसको आप बना सकते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर जैसे दोस्तों जब आप SmartArt का यूज़ कर रहे होंगे तो आपके सामने दो ऑप्शन यहाँ पर आएंगे, एक आपको डिज़ाइन का ऑप्शन आएगा और एक तो फॉर्मेट का ऑप्शन आएगा। तो डिज़ाइन वाले ऑप्शन पर अगर आप जाते हो, देखिए यहाँ भी अगर मान लीजिए आपने बनाया हुआ है और इसको आप चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पर देखिए कई सारे और भी ऑप्शन आ रहे हैं, तो इसको आप इस तरह अगर रखेंगे तो देखिए यहाँ पर दिखा रहा है कि आपको किस तरीके का लगेगा, तो इसका भी यूज़ आप कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ भी है, ठीक है। इस तरह दोस्तों आप इसका यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। देखिए कई सारे ऑप्शन मिल जाएंगे जो आपने किया है, और अगर मोर लेआउट यहाँ ऑप्शन मिल जाएगा तो और भी चाहें तो यहाँ पर चेंज कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए आपको यहाँ पर कोई इस तरह का लिस्ट में कन्वर्ट करना है तो इसको लिस्ट में कर दीजिए, तो ये आपका लिस्ट में भी हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए ये देखिए दोस्तों है ना, ये हमारा लिस्ट में हो गया। यहाँ पर देखिए एक फ़ोटो भी ऐड करने का ऑप्शन आ रहा है, अगर आप चाहें तो फ़ोटो भी ऐड कर सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों यही है, आप इसको यूज़ जरूर कीजिएगा SmartArt का और अपने कंप्यूटर में प्रैक्टिस कीजिएगा। तो I hope दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ऐसी वीडियो मैं MS Word पर और भी बहुत काफ़ी वीडियो मैं लाने वाला हूं, जिससे आपको अच्छे से अच्छा मैं आपको कंप्यूटर का ट्रेनिंग दे सकूं और मैं आपको कंप्यूटर में एक्सपर्ट भी बना सकूं, ठीक है। तो हमारी वीडियो को आप लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं नए वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए thank you so much.